राम राम भाई सबने। शाम के टाइम बच्चों को लगी थी भूख, मैंने उनकी भूख को शांत करने के लिए बनाए यमी से टेस्टी fried rice. उनके लिए दो कटोरी मैंने चावल लिए थे, उनको अच्छे से धो लिया। पानी उबलने के लिए मैंने रख दिया था। उस पानी के अंदर ही मैं खड़े मसाले डालती हूँ, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी, जो भी आपके पास खड़े मसाले हों वो इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद मैं चावलों को उबाल लेती हूँ। फिर मैंने साइड बाय साइड यहाँ पे जो सब्जियाँ मुझे इसमें डालनी थी वो मैंने कट कर ली। प्याज मैंने छोटा छोटा बारीक चॉप कर लिया था। उसके बाद शिमला मिर्च मैंने यहाँ पे काट ली थी। शिमला मिर्च आप रेड येलो भी डाल सकते हो। गाजर मैंने इसमें कस ली थी। टमाटर छोटे छोटे काट दिए। उसके ऊपर हरी मिर्ची भी मैंने तीन चार, तीन से चार हरी मिर्च भी काट दी थी। फिर मैं अब यहाँ पे छोंक तैयार करूँगी जब तक चावल उबलेंगे। सबसे पहले मैंने तेल में जीरा डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें प्याज डालूँगी। प्याज थोड़े से जब फ्राई हो जाएंगे, थोड़े से एक या दो मिनट के लिए थोड़ा प्याज का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा, जब इसमें हम दूसरी सब्जियां डालेंगे। जब साथ के साथ ये देखिए चावल उबल रहे हैं। जब मेरे प्याज थोड़े थोड़े भुन गए थे तो उसके बाद मैंने इसमें मटर डाली थी। मटर को ही पकने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है। जब मटर थोड़ी सी पक जाएंगी उसके बाद मैं इसमें शिमला मिर्च डालूंगी, क्योंकि शिमला मिर्च और जो ये गाजर मैंने कसी थी वो भी मैंने डाल दी। शिमला मिर्च और गाजर तो जल्दी पक जाती हैं, इनको पकने में इतना टाइम नहीं लगेगा। दो से तीन मिनट के लिए हम चलाते हुए इनको पकाएंगे। प्याज भी अच्छे से भुन जाएंगे और जो ये सब्जियां इसमें डली हैं ये भी अच्छे से इसमें फ्राई हो जाएंगी। देखिए चावल मेरे बन चुके हैं, इधर तैयार हैं और दूसरी साइड मेरा छोंक भी तैयार हो रहा है। जब सब्जियां मेरी पक गई थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि हाँ अब ये पक गई हैं, तो मैंने इसमें टमाटर डाल दिए थे। टमाटर मैंने सबसे लास्ट में डाले हैं। उसके बाद मैंने इसके अंदर हींग डाली। हींग डालने के बाद मैं इसमें जो है धनिया पाउडर डाला है एक चम्मच। उसके बाद मैं इसमें गरम मसाला डालूंगी एक चम्मच और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें नमक डालूंगी। चावल तो हम कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर मैंने इसमें नमक डाल दिया था। अब दो तीन मिनट के लिए मैं इसको फ्राई किया मैंने अच्छे से। टमाटर जब सॉफ्ट हो गए थे मेरे, उसके बाद जो मेरे चावल बॉयल हो गए थे वो मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। धीरे से मिक्स करना, हमें बहुत तेज़ स्पीड से मिक्स नहीं करना, वरना जो सारे चावल हैं ना वो टूट जाएंगे। ये देखिए फिर मेरे जो fried rice हैं वो बनके तैयार थे, बिल्कुल खिले खिले चावल बने हैं, अलग अलग, बिल्कुल कोई भी चावल मेरा चिपका नहीं है। उसके बाद मैंने इसको सर्व किया। आप भी बनाइए और अपने बच्चों को खूब खिलाइए।
और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।